असलाम अलेकुम आज मैं अब लोगों के साथ अपोलो फिश फ्राई की रेसिपी शेर कर रही हूँ यह बहुत ही ज्यादा फेमस और डिलीशियस हाइदरबादी रेस्टरन स्टाइल फिश फ्राई की रेसिपी है तो चलिए इसमें जद्धा रेसिपी को बनाना हम शुरू कर इस साइस के 40 से 40 पर 5 पीसस होंगे यहां पर मैंने 250 ग्रैम से थोड़ा ज्यादा मशली का इस्तेमाल किया है याने 300 ग्रैम तक होगा इस फिश ट्राई का नेक्स स्ट्रेप है इसे मैरिनेट करना तो चलिए इसे हम मैरिनेट कर लेते हैं मैरिनेशन के लिए सबसे पहले हम दालेंगे 1 ती पॉन लाल मिच पाउडर हल्दी 1 बाइ 4 ती पॉन आदर टीस पॉन काली मिच पॉड़ा है थोड़ा नमक अपने टेस्ट के हिसाप से डालें 1 एदड अधर तीस्पॉन का पेस्ट याने धेड तीस्पॉन थोड़ा सा अंड़ा दालें अंडे को मैंने अच थोड़ा सा लेमन जूस याने निम्बू का जूस भी डाल देते हैं आपकी जो भी फेवरेट मशली है अप ले सकते हैं लेकिन उसमें कांटे बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए मैं यहां पे अपोलो फिश का इस्तेमल कर रही हूँ इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मशली तो हमारी मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो चुकी है इसे हम ज्यादा देर मैरिनेट नहीं करेंगे बस एक पांच से दस मिनिट तक रख दें ताके मसाले मशली के अंदर तक अच्छे से एंटर हो सके उसके बाद हम इसे डीप फ्राइब करेंगे मशली के पीसस को डीप फ्राइब करने के लिए पैन में थोड़ा सा तेल गरम कर ले तेल हमारा गरम हो चुका है फ्लेम को मीडियम टू लो पे रख दें रखने के बाद हम इसमें मशली के पीसस दालके डीप फ्राइब कर लेते हैं मशली के पीसस को आप बैचस में ही फ्राइब करें याने थोड़े थोड़े पीसस करके ही फ्राइब करें अगर एक वक्त में आप ज्यादा पीसस दाल लेंगे तो एक दूसरे को यह चिपक जाएंगे मशली के पीसस को ज्यादा फ्राई करने की जरुरत नहीं पड़ेगी बस एक 5-6 मिनित में ही ये फ्राई होके रेडी हो जाएंगे क्योंकि बहुत ही ज्यादा टेंडर होते हैं देखिए मशली का पहला बैच हमारा फ्राई होके तयार है बहुत ही ज्यादा क्रिस्पी बने हैं ये ऐसे ही करके मैं सभी मशली के पीसस फ्राई कर लेती हूं आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं बहुत ही ज्यादा टेस्टी है ये मशली को फ्राई करने के बाद हम इसके नेक्स्ट स्टेप की और बढ़ते हैं इस रेसिपी के नेक्स टेप की और हम बढ़ते हैं पैन में एक टेबल स्पून तेल गरम कर लें तेल गरम हो चुका है फ्लेम को हाई पर ही रखे इसमें बारीक कटीवी अद्रक याने चौप जिंजर ताल देते हैं अद्रक मेने दो टीस्पून दाला है नेक्स हम इसमें एक टीस्पून कटा हुआ याने बारीक कटा हुआ लहसुन दाल देते हैं इन्हें सौटे कर ले फ्लेम का हाई पर ही रखे तीन कटीवी हरी मिर्च इसे भी सौटे कर ले थोड़ा सा करिये पाक नेक्स फ्लेम को लो पर रखे हम इसमें थोड़ा सा दही याने तीन टीस्पून दही दाल देते हैं दही पच्छे से फेल के दालिए थोड़ा सा नमक दाल दे आधरीस्पून लाल मिश पाउडर रेज चिली सौस दो टीस्पून अगर आपके पास यह ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं एक टीस्पून धन्या पवर्डर काली मिश पाउडर आधरीस्पून सोया सास यह ऑप्षनल है एक टीस्पून थोड़ा सा नहींबू का जूस दाल दे थोड़ा सा पानी दालके इसे मिक्स कर लेते हैं फ्लेम को हाई पर रखें अबुर। इसे एक 10 सकेंड के लिए फ्राई करने के बाद हम इसमें तले हुए मश्री के पीसों दाल देते हैं इह दालने के बाद शेसे मिक्स करने प्लेम को हई पर ही रखिए मश्री के पीसों सभी जूसर अब्जोब करने तक इन्हें इसे ही फ्राई करते रहिए देखिए यह अच्छे से ड्राइ हो रहा है इसके लिए बस एक तीस सकेंड ही लगेंगे आखिर में हम इसमें थोड़े से धनिया के पते याने कटे हुए धनिया के पते जाल देते हैं इसे भी मिक्स कर लें हमारी बहुत ही ज्यादा मज़ेदार अपोलो फिश फ्राइब तैयार है चलिए अब हम प्लेम बन कर देते हैं आप लोग इस रेसिपी को जारूर ट्राइ करें बहुत ही ज्यादा डेलिशियोस बनेगी अगर आपको मेरी ये मज़ेदार रेसिपी पसन आई तो प्लीज मेरे चैनल कुक विट फेम को सब्सक्राइब करें बेल आइकोन भी प्रेस कर दें लाइक करें और इस मज़ेदार वीडियो को अपने फैमली और फ्रेंज के साथ शेर भी करें और खुद भी बनाएं और अपने फैमली को खिलाएं अगर आपको मज़ेदार वेजिटेरियन रेसिपीस चाहिए तो मेरे दूसरा चैनल वेजवीट फेम को भी साथ्सक्राइब कर लें मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया असलाम अलेकू